चलिए बच्चों आज देखते हैं हुंसडीकर अभिक्रिया, जो कि काफी महत्वपूर्ण होता है एनुअल एग्जाम के लिए। हुंसडीकर अभिक्रिया में होता क्या है कि बसी अम्ल, बसी अम्ल का मतलब क्या होता है, COOH होना चाहिए। और बसी अम्ल का यदि सिल्वर लवण कर दिए बच्चों, जैसे थोड़ा समझने की कोशिश करना कि आपका आर एल्किल ग्रुप है, इसमें यदि कार्बन है, कार्बन के साथ दो ऑक्सीजन और यदि H जुड़ा है तो आपका अम्ल कहलाता है। और यहां पर यदि कोई आप जैसे सिल्वर ही जोड़ रहे हो तो ये सिल्वर का आपका लवण कहलाएगा, बसी अम्ल का सिल्वर लवण कहला जाता है। ठीक है, अब हुंसडीकर अभिक्रिया में मुख्य रूप से आपका अभिकारक है। इसमें अपन क्या करते हैं, क्लोरीन या ब्रोमीन गैस प्रवाहित करते हैं। ब्रोमीन का मतलब Br2, ये आप क्लोरीन या ब्रोमीन प्रवाहित करोगे और किसके प्रेजेंस में, कार्बन टेट्राक्लोराइड। ठीक है, कार्बन टेट्राक्लोराइड विलयन पर यह क्रिया होगी तो कार्बन टेट्राक्लोराइड का CCl4, carbon tetra, tetra मतलब चार, कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में तो होता क्या है बच्चों, यहां से आपका Ag जो है वो किसको उठाएगा, Br को उठाएगा, तो आपका AgBr अलग हो जाएगा। यहां पे जो आपका कार्बन है वो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बना देगा। तो जब हम यदि R की बात करें तो ये R जो है यहां से ब्रोमीन को उठाएगा तो यहां एल्किल ब्रोमाइड बनाएगा और ये हेलो एल्केन बनाने की विधि है, समझ रहे हैं ना। चलो तो बच्चों यहां से जो आपका Br है, यहां से एक Ag को उठाया और एक Br जो है R के साथ जुड़ गया और बचा कार्बन, तो ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके CO2 बना दिया बच्चों और AgBr बना दिया। ठीक है, यही है आपका हुंसडीकर अभिक्रिया। क्या है, हुंसडीकर अभिक्रिया। यदि हम R के जगह जोड़ दें, मान लीजिए कोई भी एल्किल ग्रुप जोड़ देते हैं C two H five, C two H five, C double O और आपका Ag, तो आपका सिल्वर का बसी लवण हो गया। इस पर हम कौन सा ब्रोमीन प्रवाहित करेंगे, किसके विलयन में, कार्बन टेट्राक्लोराइड CCl4 के विलयन में। तो हमारा कार्बन डाइऑक्साइड जिसे R के जगह हमारा C two H five है तो C two H five जुड़ जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो जाएगा। यहां पे ब्रोमीन जाके जुड़ता है तो कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो गया आपका और आपका यहाँ पे AgBr अलग हो जाता है। तो यदि हुंसडीकर अभिक्रिया पूछा जाए तो मात्र इतना ही आपको लिखना है। अब कई बच्चों को परेशानी होती है कि सर हुंसडीकर अभिक्रिया यदि चैप्टर 10 में ट्वेल्थ की बात करें दो अभिक्रियाएं होती है तो फिर हम किसको लिखें। अच्छा, यहां पे मैं यदि कोई भी यहाँ पे एरिल, एरिल ग्रुप जोड़ दूं, जैसे यहां पर मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूं एरिल ग्रुप जोड़कर, एरिल ग्रुप जोड़ूंगा तो आपका हेलो एरीन वाला पार्ट बनेगा। यहां पे जोड़ दूं सी सिक्स एच फाइव बच्चों, और सी डबल ओ ए जी की बात कर लूं, वही मुझे ब्रोमीन प्रवाहित करना है किसके विलयन में, सी सी एल फोर में। तो आपका जो एल्किल ग्रुप था ना, इस बार एरिल ग्रुप जुड़ गया सी सिक्स एच फाइव, और बाकी वही बी आर है, कार्बन डाइऑक्साइड वही बनेगा, बाकी ए जी बी आर बनेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो कहने का मतलब थोड़ा सा बदलाव होता है। हुंसडीकर अभिक्रिया आपसे पूछा जाए तो बस आप इतना लिख देना। यदि आपसे तीन रिएक्शन बन रहा है तो तीन लिखो, चार रिएक्शन बन रहा है तो चार लिखो। नाम वाले रिएक्शन काफी महत्वपूर्ण होते हैं Board Exam के लिए, चाहे आप किसी भी स्टेट बोर्ड से हैं, आप लोगों को तैयार कर लेना चाहिए। ना केवल ट्वेल्थ लेवल के लिए है, बल्कि आगे चलकर आपको ग्रेजुएशन लेवल में भी ये काम आने वाला है। जय हिंद, वंदे मातरम।